नमस्कार। Health care by healing hands के इस सतत वैक्सीन क्वेश्चनेयर के आंसरिंग का जो एपिसोड हम लोगों ने पिछली बार किया था, उसी को जारी रखने के इस अगले अंक में आप सबका स्वागत, अभिनंदन, वंदन। अगला टीका, क्या कई टीके एक साथ देने से सुरक्षा कवच अलग-अलग जैसा देने जैसा ही होगा? देखिए, टीके अलग-अलग दिए जाएं या वो साथ-साथ दिए जाएं, इसका निर्णय शोध के बाद किया जाता है। और जब शोध इस बात को सत्यापित करता है कि इन्हें सामूहिक तौर पे साथ-साथ देने से भी हमें उतना ही प्रभाव मिल रहा है, तभी ये कंबाइंड वैक्सीन का हिस्सा बनता है। और अलग-अलग टीका देने में ढेर सी सुइयां बच्चों को लगानी पड़ती थीं, और अब कंबाइंड वैक्सीन आने से एक सुई से छः-छः बीमारियों के टीके एक साथ एक बार में ही लगाए जा सकते हैं। इसलिए बच्चों की तकलीफ कम हुई है और प्रभाव लगभग उतना ही है जितना हम अपेक्षा करते हैं। कुछ टीके देने के बाद भी वही बीमारी हो गई जिसके बचाव के लिए वो लगे थे। हमारे दर्शक कहते हैं, ऐसे में लगवाने का क्या फायदा? मन में इस किस्म का विचार आना बहुत स्वाभाविक है। टीके छाते की तरह होते हैं। जैसे बरसात में यदि आप छाता लेके निकलें तो बहुधा आप बौछार से बच सकते हैं, लेकिन यदि बौछार तेज हो तो उस छाते के बावजूद भी कुछ पानी आपको भिगाता है। ठीक इसी ढंग से टीका आपकी उस बीमारी से लड़ने की सामर्थ्य को संवर्धित करता है, बढ़ाता है। लेकिन यदि बीमारी का तीव्र हमला हो तो यह संभव है कि इसके बाद भी आपको वो बीमारी हो जाए, लेकिन तब भी ये लाभ तो रहेगा ही कि उस बीमारी की तीव्रता उतनी नहीं होगी जितनी टीका लगवाने ना लगवाने के कारण अन्यथा हो जाती, और कम से कम गंभीर परिणाम तो रुकेंगे ही। इसलिए निश्चित रूप से ये संकल्प लें कि हमें जैसे बारिश में छाता लेके निकलना है, ऐसे टीका तो लगवाना ही है, भले उसके बाद कुछ छींटे हम तक भी आ जाएं। अगला सवाल कहता है कि क्या सर्वाइकल कैंसर का टीका विवाहित महिलाएं भी लगवा सकती हैं? जी हां, 40 वर्ष की उम्र तक वो महिलाएं जिनको बचपन में सर्वाइकल कैंसर का टीका नहीं लगा था, विवाह उपरांत भी यदि ऐसा हो गया है तो ये टीका लगवा सकती हैं। लेकिन ये ध्यान रखें कि ये टीका केवल ह्यूमन पेपिलोमा वायरस के उन तक पहुंचने के उस अंतराल की सुरक्षा करेगा जो टीका लगने के बाद का कालखंड है। उसके पहले के दौर में यदि वो एचपीवी वायरस से संक्रमित हो चुकी होंगी तो टीका उसका निदान नहीं करता है। लेकिन कुछ नहीं से कुछ बेहतर। और अब तो आज अखबारों में खबर है कि क्वाड्रीवेलेंट एचपीवी वैक्सीन एक भारतीय company Serum Institute of India ने स्वदेश में निर्मित कर लिया है और ये उन विदेशी टीकों के मुकाबले काफ़ी सस्ते दाम 200 से 400 रुपए के बीच में हमारे देश के नागरिकों को उपलब्ध होगा। इंतज़ार कीजिए और भारत की वैज्ञानिक अनुसंधान क्षमता की तारीफ कीजिए और उसके लिए ताली बजाइए। अंतिम सवाल जो एक सुधी दर्शक ने पूछा है कि क्या हल्की सर्दी जुकाम और हल्का बुखार या कुछ पतले दस्त होने पर भी टीके नहीं देना चाहिए? जी नहीं, यदि सर्दी हल्की है, बुखार हल्का है, दस्त बहुत हल्के हैं, तो इनके चलते हुए भी टीका दिया जा सकता है। मैंने अपनी क्षमता भर जो भी प्रश्न हैं उनका उत्तर देने की कोशिश की है। यदि आपको लगे कि आपकी समस्याओं का समुचित निवारण कर पाने में मैं सक्षम हूं, तो कृपया हमारे इस चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना न भूलें। बहुत बहुत धन्यवाद। मैं विदा लेता हूं।